नमस्ते आप सभी को, आपका स्वागत है मेरे चैनल Durga Tarot में और मैं हूं आपकी टैरो रीडर वैशाली शर्मा। और अब हम जानते हैं कि जो कुंभ राशि वाले हैं, aquarius वाले हैं, उनके लिए जुलाई मंथ कैसा रहेगा या क्या कोई स्पेशल आपके लिए संदेश है इधर। तो जो aquarius हैं आपके लिए देखो यहाँ पे एक क्लियर संदेश यहाँ पे पहली बात तो ये आया है कि आपने अभी रिसेंटली कोई बहुत बड़ा डिसीजन लिया है, ठीक है, बहुत बड़ा डिसीजन लिया है, एक बहुत बड़ा चेंज लिया है आपने। अब देखिए, अब आपने ये चेंज ले लिया है तो देखो ये जो जुलाई मंथ है ये आपसे डिमांड करेगा कि आप इस डिसीजन पर टिके रहें और इसको आगे लेकर जाएं बिल्कुल अपने डिटर्मिनेशन के साथ और फुल क्रिएटिविटी के साथ, है ना। तो मतलब आपने अब जो डिसीजन ले लिया है या जो प्लान कर लिया, मुझे ऐसा लगता है यहाँ पे आपने कोई तो डिसीजन लिया है अपने पर्सनल लाइफ में, यहाँ क्लियरली दिख रहा है किसी पर्सनल लाइफ में आपने कोई चेंज किया है। अब देखो ये जो चेंज आपने कर लिया है तो यहाँ पे आपके लिए सीधा सीधा सबसे पहले तो एक गाइडेंस ये आ रहा है aquarius वाले कि इनको डाउट मत करो, इस डिसीजन को डाउट मत करो, बजाय ये कोशिश करो कि इस डिसीजन को आगे कंटिन्यू लेकर चलें और इस डिसीजन को आपको बिल्कुल सही इंटेंशन के साथ पूरा करना है। अगर आपने कोई बिजनेस डाला है या आप कोई काम कर रहे हैं, अगर आप पार्लर है या कुकिंग है या आप कोई स्टडी कर रहे हैं या टेलरिंग कर रहे हैं या योगा कर रहे हैं या डाइट अगर आपने सोचा है कि मैं डाइट करूँगा या कुछ भी, तो जो भी आपने डिसाइड किया है, जो भी आपको ये सोचना है कि उसको आगे कंटिन्यू रखना है पूरी ऑनेस्टी के साथ, राइचियसनेस के साथ और अच्छे इंटेंशंस के साथ, है ना, मॉरल वैल्यूज़ के साथ आपको चलना है, बिल्कुल लापरवाही नहीं करनी है इस डिसीजन में, ठीक है। तो ये आपके लिए संदेश आ रहा है। और दूसरी बात, क्योंकि यहाँ पे आपको ये समझना है क्योंकि ये जो काम है, अ, देखो बाहर से तो चीज़ें ठीक है होती हैं, पर बाहर से चीज़ें जब अच्छी लगती है जब इंसान इनर ब्यूटी डाली जाए। अब यहाँ इनर ब्यूटी का मतलब वही है, इनर ब्यूटी का मतलब है इंटेंशंस, है ना। इनर ब्यूटी मतलब कि अगर आप कोई काम कर रहे हो या किसी इंसान से मिल रहे हो या कोई डिसीजन ले रहे हो तो उससे उसके पीछे का इंटेंशन जो होता है ना, वो आपकी इनर ब्यूटी होती है। तो आपके लिए जो जुलाई मंथ है वो आपसे ये चाहते हैं कि आप सही इंटेंशन के साथ इसमें काम करिए और आप देखेंगे कि आप डेफिनेटली सफल हो पाएंगे। और जहां आपने सोचा था कि लाइफ अब होपलेस हो चुकी है, कि अब आपकी लाइफ कभी कलरफुल नहीं हो पाएगी या कभी आपके यहाँ खुशियाँ नहीं आएंगी, आप देखेंगे कि ये चीज़ें कैसे आपने खुद ही अपने कॉन्फिडेंस से, अपनी ज़िद से चेंज कर ली है और आपकी लाइफ भी खुशियों से भरी हो सकती है, आपकी लाइफ भी वाइब्रेंट हो सकती है, है ना। तो आप ये चीज़ कर पाएंगे जुलाई मंथ में। तो आपको बस यही करना है कि आपको जो काम मिला है उस काम को करते जाना है और कोशिश करना है कि आप अपनी जितनी क्रिएटिविटी डाल सकें तो वो करें। और इसके साथ साथ अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपके काम में कोई या आपकी लाइफ में कोई डाउट है या फिर आप किसी दूसरे लोगों को लेकर परेशान हैं या आप अपनी आईसाइट को लेकर परेशान परेशान हैं, तो यहाँ पर आपके लिए मैसेज आ रहा है कि ये सब चीज़ें आपको कोई दिक्कत नहीं है, बस ये सिर्फ एक इल्यूजन है, भ्रम है। जो आपके काम में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली, कोई डाउट नहीं आएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ये सिर्फ आपके मन में एक हल्का सा आ, क्या, जैसे जब भी कोई नया डिसीजन लेते हैं, नया काम करते हैं, तो मन में कहीं ना कहीं एक आ, जो संदेह होता है, डाउट की भावना होती है, ये बहुत ही नेचुरल है होना। तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, आपका जो काम है वो सेफ़ है और आपका काम बिगड़ेगा नहीं। बस आपको अपने जो आपका डिटर्मिनेशन है, फोकस है, वो सही जगह रख कर करते जाना है और किसी की बातों में नहीं आना है। मुझे ऐसा लगता है कि अगर आपके और पास कोई ऐसी बातें हैं जो शायद आपको डिस्ट्रैक्ट कर रही हैं या जो आपको इरिटेट कर रही हैं, है ना, जो आपको आके तंग करती हैं, परेशान करती हैं, तो आपको यहाँ पे ये समझना है कि ये सब चीज़ें बहुत छोटी हैं आपके अस्तित्व के सामने और आपकी जो सपनों के आगे ये सारी बातें बहुत छोटी हैं। तो ये सब चीज़ें आपको इस सब चीज़ों से परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बस कोशिश करें कि हर चीज़ को लाइटली लीजिए, पॉजिटिवली लीजिए और बस आगे बढ़ते जाइए। यही आपका जुलाई में रहने वाला है ओवरऑल एनर्जी। बाकी आपके जो और भी कोई गोल्स हैं वो आप पूरे कर पाएंगे अगर आप यूं ही आगे बढ़ते रहे तो। तो यही आपके लिए संदेश है। बाकी अगर आप पर्सनल टैरो रीडिंग और हवन सर्विसेज लेना चाहते हैं हमारे चैनल से तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और सावन हवन जो हैं वो चलेंगे 22 जुलाई से लेके 19 अगस्त तक। तो आपका फिर से बहुत बहुत धन्यवाद। हम मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में।